दोस्तों, हम लोग रेस्टोरेंट के लिए एक वेबसाइट क्रिएट कर रहे थे with the help of HTML and CSS. Already मैंने आपको 8 लेक्चर्स प्रोवाइड कर दिए हैं और काफ़ी कुछ मैंने डिटेल में कवर अप किया है इन वीडियोस में, तो आप जा सकते हो मेरे चैनल पे और प्लेलिस्ट में जा करके आप पूरी सीरीज को चेक कर सकते हो स्टार्टिंग टू एंड आप क्या सीखने वाले हो। ठीक है, मैंने सारा कुछ कवर अप किया हुआ है बहुत ही डिटेल में। इस सीरीज को फॉलो अप करते हुए हमने टोटल 8 लेक्चर्स कवर अप किए हैं और अब हमारी रिक्वायरमेंट है कि ये हमने ड्रॉप डाउन वगैरह ये वो अब तक हमने काफ़ी कुछ यहाँ पे बना लिया, स्लाइडर वगैरह बना लिया, जूम इफेक्ट बना लिया, इमेजेस बना लिया, हमने स्टार रेटिंग बना लिया। अब जो हमारे मेन पेज के ऊपर पेंडिंग काम है वो है हमारा ये footer, ठीक है, जिसके अंदर हमारे पास ये चार अलग-अलग पार्ट्स बने हुए हैं। एड्रेस है हमारे पास, क्विक लिंक है, मेन्यू आइटम्स है और यहाँ पे आपके पास google map जो है इंटीग्रेट किया हुआ है। ठीक है, तो ये हम कुछ सीखने वाले हैं आज के वीडियो के अंदर और without wasting any time directly हम लोग जंप करते हैं प्रैक्टिकल सेक्शन की तरफ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार जरूर इन वीडियोस को भी चेक करें, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा। ग्रोसरी आइटम्स के लिए, फूड आइटम्स ऑर्डर करने के लिए एक वेबसाइट बना करके दिखाया है मैंने और Ecommerce website बना के दिखाई है जिसमें आप लाइव ऑनलाइन पेमेंट भी कर सकते हो कार्ड से, वो भी मैंने दिखाया है। डोमेन होस्टिंग वगैरह कैसे आप सेलेक्ट कर सकते हो अपने लिए, वेबसाइट को ऑनलाइन कैसे लेकर के आना है, वो सारा कुछ मैंने इन वीडियोस के अंदर सिखा रखा है। डिस्क्रिप्शन में आपको मैं लिंक मेंशन कर दूंगा। तो यहाँ पे मैं आ गया अपने फोल्डर के अंदर और जो लास्ट हमने काम किया था उसको हम एक बार चेक कर लेते हैं। तो हमने यहाँ तक किया था। मैं सिंपली इसके इंडेक्स पेज के ऊपर राइट क्लिक करके नोटपैड प्लस प्लस के अंदर ओपन कर रहा हूँ और फर्दर हम इसके अंदर कुछ चेंजेस करने वाले हैं। तो footer जो होता है जनरली हम अप्लाई करते हैं वेबसाइट में सबसे लास्ट में। तो मैं यहाँ पे आ रहा हूँ स्क्रॉल डाउन करके लास्ट में जो हमारा डिव जो है वो एंड हो रहा है उसके बाद, ठीक है। अब यहाँ पे आकर के आप footer टैग अप्लाई कर सकते हो ताकि आपके वेब ब्राउजर को मालूम पड़ जाए कि अच्छा आप यहाँ से बेसिकली footer जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो आप वो स्टार्ट कर सकते हो ताकि अंडरस्टैंडेबल रहे। मैं फिलहाल उसको नहीं कर रहा हूँ, मैं कॉपी करके यहाँ पे कमेंट बना लेता हूँ, कोड फॉर, यहाँ पे मैंने आकर के लिखा कोड फॉर footer, ठीक है। और यहाँ से मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ और लास्ट में आकर के मैं पेस्ट कर देता हूँ end of code for footer, जो आपको सही लगता है। अब इसकी एक क्लास स्पेसिफाई करेंगे ताकि हम इसकी CSS फाइल बना सके। तो मैंने इसको क्लास दे दिया footer और इसके अंदर हमारे पास footer का हमारा सारा कोड रहने वाला है। अब आपने नोटिस किया होगा कि मैंने अपने सारे काम के लिए यहाँ पे CSS फाइल बना रखी है, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पे मैं इसको कॉपी करके footer के लिए भी एक CSS फाइल जो है वो बनाऊंगा, राइट। तो मैं इसको राइट क्लिक करके इसको भी ओपन कर लेता हूँ और इसके अंदर जो भी है मैं उसको सिंपली यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब इस फाइल को मुझे इस इंडेक्स पेज पे लिंक भी करना पड़ेगा, तो जैसे हमने बाकी फाइलों को लिंक किया है वैसे ही हमें footer को भी लिंक करना है।
ठीक है, ये जो आपकी स्पेलिंग है वो यहाँ से मैच करनी चाहिए, इस बात का आप थोड़ा सा ध्यान रखें। footer हमारा जो हमारा बेसिक लेआउट है वो रेडी है। अब इसमें हमें कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। मैंने एक डिव क्रिएट कर लिया है footer के लिए, जिसका क्लास दे रखा है मैंने footer. मैं उसको यहाँ से कॉपी करता हूँ, डॉट लगा के यहाँ मैं पेस्ट कर रहा हूँ और यहाँ पे आकर के हम उसके अंदर बाकी सारा कोड जो है वो स्पेसिफाई कर रहे हैं। ठीक है, लेट अस से इसकी मैं हाइट स्पेसिफाई कर देता हूँ 400 पिक्सल्स। हम इसको एडजस्ट करेंगे थोड़ी ही देर में। और विड्थ स्पेसिफाई कर रहा हूँ कि पूरा स्क्रीन 100% कंज्यूम करे। और इसका एक बॉर्डर स्पेसिफाई करते हैं हम लोग 2 पिक्सल सॉलिड ब्लैक। सेव करके जरा इसी को रन करके देखते हैं कि इतना हमारे पास रिफ्लेक्शन जो है वो प्रेजेंट हुआ है या नहीं हुआ है। तो अगर मैं आपको स्क्रॉल डाउन करके दिखाऊं तो आपके पास यहाँ पे ये साइड को स्क्रॉल करने को जा रहा है, वो गायब हो जाएगा क्योंकि एक्चुअली यहाँ से 2 पिक्सल की बॉर्डर आ गई ना, तो और 2 पिक्सल इधर, तो वो स्क्रीन के बाहर हो गया। डोंट वरी, बाद में हम उसको हटा लेंगे। तो इतना एरिया तो मुझे नहीं चाहिए footer के लिए। अगर आप यहाँ पे चेक करो तो मुझे इतना सा एरिया चाहिए। तो आई थिंक 250 पिक्सल में हमारा काम सही तरीके से हो जाना चाहिए, राइट। सो मैंने उसको सेव किया, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करके चेक करता हूँ तो स्टिल मुझे लग रहा है कि ज़्यादा है। So let's try to make it 220 या फिर हम इसको 200 करके सेव कर देते हैं और यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं। तो आई थिंक इतना एरिया हमारे लिए सफिशिएंट है। इसके अंदर अपने footer को डिज़ाइन करेंगे। सो, यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे तो मेरे पास एक क्विक लिंक का ऑप्शन है। एट द सेम टाइम मेरे पास यहाँ पे ऑप्शन है मेन्यू का, या और यहाँ पे मेरे पास है एड्रेस और मैप का ऑप्शन है। तो मुझे बेसिकली चार अलग अलग बॉक्सेस की रिक्वायरमेंट है। तो इस चीज़ के लिए मैं आऊँगा अपने HTML पे और आप लोगों के लिए इस कोड को थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। इस बीच में आने के बाद मुझे यहाँ पे स्पेसिफाई करना पड़ेगा चार अलग अलग डिव, राइट। डिव आपका स्टार्ट होगा और क्लोज हो जाएगा, ठीक है। तो ये मैंने स्पेसिफाई कर दिया और इसकी एक क्लास बनानी पड़ेगी मुझे ताकि इसकी भी फर्दर CSS मैं बना सकूं। तो मैंने इसको स्पेसिफाई कर दिया div class equals to, let us say हमारे पास footer का बॉक्स है तो footer बी इसका क्लास दे दिया मैंने। आप जो मर्जी रखें फर्क नहीं पड़ता। और इसका चार आप डुप्लीकेट कॉपी बना लेंगे। तो टोटल हमारे पास ये चार आ चुका है। इसको मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे आकर के डॉट लगा करके इसकी स्टाइलिंग ज़रा हम प्रोवाइड करते हैं। तो यहाँ से मैंने ऊपर से ही ये सारी लाइनें कॉपी कर ली और इसके अंदर आकर के पेस्ट कर दिया। हाइट इसका मैं स्पेसिफाई कर देता हूँ 180 पिक्सल्स और विड्थ जो है वो मैं इसको स्पेसिफाई कर देता हूँ let us say 200 pixels and border जो है हम रेड स्पेसिफाई कर रहे हैं, नॉट रेड, डार्क कलर रखते हैं कोई ब्लू स्पेसिफाई करके मैं आपको यहाँ पे सेव एंड रिफ्रेश करके दिखाता हूँ। तो फिलहाल यहाँ पे मुझे कोई इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। I don't know why B O R, okay semicolon is missing.
सो, एक काम करते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग एक ट्राई करेंगे और उसके बाद हम इसके बाकियों को भी ट्राई करेंगे। तो मैं इसको रिफ्रेश करता हूं तो आप नोटिस करोगे एक बॉक्स बन करके हमारे पास आ चुका है। यहाँ पे मेरी रिक्वायरमेंट है कि मुझे चार बॉक्सेस चाहिए हैं, तो पहले दो बॉक्सेस बनाते हैं और सेव करके यहाँ पे रिफ्रेश करके चेक करते हैं। तो आप नोटिस करोगे कि क्योंकि मैंने अपने footer का जो हाइट है वो फिक्स्ड कर दिया है, I think 250 pixels, right. So उसके कारण क्या हुआ, 200 पिक्सल के बाद जो भी है वो ओवरफ्लो कर जाएगा बाहर की तरफ। हमें इन बॉक्सेस को नीचे अरेंज नहीं करना है। अगर मैं यहाँ पे और दो डिव बना लेता हूँ तो बेसिकली चार बॉक्सेस एक के बाद एक आपके अलाइन हो जाएंगे। मेरी रिक्वायरमेंट है वो एक के बाद एक लेफ्ट हैंड साइड पे अलाइन हो जाए। तो इस चीज़ के लिए आप आ जाओगे इसके अंदर और इसको आप कहोगे फ्लोट लेफ्ट, जिससे क्या होगा बेसिकली ये एक दूसरे के लेफ्ट हैंड साइड पे अलाइन हो जाएंगे, ठीक है। अब अगर मैं सेव और रिफ्रेश करता हूं तो आप इसको नोटिस कर सकते हो ये सही तरीके से आपका काम कर रहा है। अब एक चीज़ आप नोटिस करोगे ये ऊपर की तरफ चिपक चुका है, नीचे काफ़ी गैप हमारे पास मौजूद है, प्रेजेंट है। तो यहाँ पे मैंने इसकी जो हाइट है 200 दी हुई है, लेकिन यहाँ पे मैंने जो हाइट है वो 180 पिक्सल्स दी हुई है। तो बेसिकली हमारे पास 20 पिक्सल्स जो है वो रिमेनिंग है। तो मैं क्या इसको स्पेसिफाई कर सकता हूँ, मार्जिन फ्रॉम टॉप 10 पिक्सल्स। तो अब क्या होगा, ये टॉप से 10 पिक्सल्स का एरिया कंज्यूम करेगा एंड बॉटम से 10 पिक्सल का एरिया कंज्यूम हो जाएगा, ठीक है। सो ये कुछ इस तरीके से काम करेगा। अब मुझे इसको सेंटर में लेकर के आना है। मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो भी इस ब्लैक बॉक्स के अंदर है, इनसाइड द ब्लैक बॉक्स, मुझे उसको सेंटर में अलाइन करना है, राइट। तो मैं ब्लैक बॉक्स के अंदर आ जाऊंगा और यहां पे आपको लगाना होगा display flex justify content centre. ये कह करके आपको इसको सेव करना है और रिफ्रेश करना है, ठीक है। तो ये आपका इस पोर्शन में सेंटर में आ जाएगा। और अगर आपको हॉरिजॉन्टल वर्टिकल दोनों तरफ से इसको सेंटर अलाइन करना है तो आपको इसके बाद देना होता है अलाइन आइटम्स, और इसको भी आपको सेंटर स्पेसिफाई करना पड़ेगा। सेव और रिफ्रेश करोगे तो सही तरीके से ये आपका सेंटर में आ जाएगा। बट क्योंकि मैंने मार्जिन लगा दिया तो इसलिए वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो let's remove this line of margin, save and refresh. तो अब आप नोटिस करोगे ये टॉप से एंड बॉटम से फुल्ली फंक्शनिंग सेंटर अलाइन हो चुका है, राइट। नाउ यहाँ पे हमारे पास स्पेसेस पहले पड़े हुए हैं, ब्लैंक स्पेसेस है, व्हाइट स्पेस है और यहाँ भी है। मैं चाहता हूं कि ये स्पेसेस को आपस में इक्वली डिवाइड कर दे, समथिंग लाइक दिस, कि आपके पास प्रॉपर एक स्पेस जो है वो अलाइन हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए आप आ जाओगे अपने कोड के अंदर और जो आपने जस्टिफाई कंटेंट सेंटर कर रखा है उसको आप यहाँ पे कर दोगे स्पेस माइनस अराउंड और सेव करोगे। सेव करके यहाँ पे आके रिफ्रेश करोगे तो वो आपस में प्रॉपर स्पेस कंज्यूम कर लेंगे, राइट। जितना स्पेस आपका इधर है उतना ही स्पेस ये इधर से कंज्यूम कर रहा है और सिमिलरली ये वाला यहाँ से इतना स्पेस कंज्यूम कर रहा है। इसकी विड्थ हम और बढ़ा सकते हैं। तो ये जो मैंने यहाँ पे 200 कर रखा है, let's try to make it 250। Basically हर एक के 50 पिक्सल्स बढ़ जाएंगे, तो होपफुली वो सही लगे। स्टिल हम बढ़ा सकते हैं इसको, सो लेट्स मेक इट 300 और यहाँ पे आकर के सेव एंड रिफ्रेश मैं करता हूँ तो आई थिंक इतना काफ़ी है, परफेक्ट। तो अब मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो पीछे मेरे पास बॉक्स है उसका बैकग्राउंड कलर जो है, बॉर्डर तो मैंने दे रखा है, खैर मुझे उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, उसको हम रिमूव कर देंगे थोड़ी देर में। हमें इसका बैकग्राउंड का जो कलर है वो ब्लैक रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आ गया और ब्लैक स्पेसिफाई करके सेव एंड यहाँ पे आकर के रिफ्रेश। तो जाहिर सी बात है जो आपके डिव होते हैं एक्चुअली वो ट्रांसपेरेंट रहते हैं, उनका कोई कलर होता नहीं है, सो वो भी अपने आप आपका ब्लैक हो गया, राइट। अब आपको पता है कि इंडिविजुअली आपके बॉक्सेस ये हैं। फर्स्ट बॉक्स के अंदर मुझे चाहिए है क्विक लिंक का एक हेडिंग। मैं यहां से कॉपी कर लेता हूं क्विक लिंक और यहां आता हूं मैं मेरे फर्स्ट डिव के अंदर और सारे डिव को पहले तो मैं एंटर मार के सेपरेट कर लूँ और फर्स्ट डिव के अंदर आकर के मैंने इसको कंटेंट स्पेसिफाई किया क्विक लिंक। मैं यहाँ पे आता हूँ, सेव करता हूँ और रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आपके पास टेक्स्ट है बट वो दिखेगा नहीं ऑब्वियसली क्योंकि आपने उसको ब्लैक कर रखा है। तो मेरी रिक्वायरमेंट ये है कि जो भी मेरे इन छोटे छोटे बॉक्सेस के अंदर टेक्स्ट है उनका जो कलर है वो व्हाइट हो जाए। तो छोटा बॉक्स हमारा footer बी के नाम से बना हुआ है, राइट। तो मैं यहाँ पे आ गया और मैंने इसको स्पेसिफाई किया कलर कोलन वाइट और सेव करते हैं इसको हम लोग। यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करते हैं तो वो आपका इम्पैक्ट करेगा, लेकिन मुझे एक्चुअली इसको बोल्ड करना है। सो बोल्ड करने के लिए यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं और यहाँ पे आने के बाद आपको इसको बी टैग में अप्लाई कर देना है, राइट। बी टैग इसको आपको रखना है और यहाँ आकर के आपको अपना बोल्ड टैग जो है वो क्लोज कर लेना है। सेव करता हूँ यहाँ पे आकर के तो आप चेक करोगे वो बोल्ड हो चुका है। इसके नीचे चाहिए हमें कुछ कंटेंट, सो मैं यहीं से कॉपी कर लेता हूँ उसको। यहाँ से मैंने पांचों कंटेंट को कॉपी पेस्ट कर लिया है जो भी मेरी रिक्वायरमेंट है, और इस बोल्ड टैग के बाद मैंने उसको पेस्ट कर दिया है, ठीक है। इसको हम लोग सही से अलाइन कर लेते हैं। सो मैं इसको यहाँ से अलाइन कर रहा हूँ और इसके बाद हम इसमें कुछ चेंजेस करेंगे। यहाँ पे आकर के मैं सेव करता हूँ इसको और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करके दिखाता हूँ तो बेसिकली वो एक लाइन में आ जाएगा। तो यहाँ पे मुझे रिक्वायरमेंट है एक न्यू लाइन की, जिसके लिए आप अप्लाई करते हो ब्रेक टैग, राइट। सो अब आके हम इसको रिफ्रेश करके देखते हैं तो एक ब्रेक आया है, लेकिन आई थिंक मुझे एक और ब्रेक की रिक्वायरमेंट यहाँ पे है। सो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और एक बार यहाँ पे आकर के पेस्ट करके सेव एंड रिफ्रेश। परफेक्ट है। आप चाहें तो एक और ब्रेक लगा लें, आपके ऊपर डिपेंड करता है ये टोटली। ये जो रहेंगे आपके लिंक रहेंगे, जैसे हमने नेविगेशन के लिंक बनाए हैं और डिजाइनिंग की है, आप इसको भी एंकर टैग के अंदर लिंक रखोगे। फिलहाल मैं इसको नॉर्मल रखता हूं और एक बनने के बाद मुझे रिक्वायरमेंट होगी यहाँ पे ब्रेक की, दूसरा बनने के बाद ब्रेक। सिमिलरली मैं सबके अंदर यहाँ पे ब्रेक जो है वो अप्लाई कर देता हूँ। यहाँ पे आके सेव एंड रिफ्रेश कर रहा हूँ तो आप नोटिस करोगे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने बन करके रेडी है।
हम टाइटल के बाद जरा एक और ब्रेक अप्लाई करते हैं यहाँ पे और यहाँ पे आकर के सेव एंड रिफ्रेश करते हैं। परफेक्ट है। अब जो भी मैंने इसके अंदर किया है मैं इसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ। कॉपी करके मैं आ गया अपने सेकंड डिव के अंदर और यहाँ पे एग्जैक्टली मैंने उसको पेस्ट कर दिया है। यहाँ पे आते हैं और मेन्यू हमारे पास रखना है तो इसको यहाँ से कॉपी करते हैं और इस जगह पे हमारे पास मेन्यू आ जाएगा, ठीक है। और इसके अंदर का जो कंटेंट है हमारा वो हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं, पूरा ही कॉपी कर लेते हैं यहाँ से हम लोग, और यहाँ पे आकर के हमें उसको रिप्लेस करना होगा। तो मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ और यहाँ से इसको सही तरीके से हम लोग अलाइनमेंट प्रोवाइड करते हैं। और इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ने वाली है एक एक बी आर टैग की, जो कि हमने ऊपर वाले में भी अप्लाई किया है, राइट। तो मैं इसको यहाँ पे पेस्ट कर रहा हूँ, सेव एंड यहाँ पे आकर के रिफ्रेश, परफेक्ट। नाउ अब मेरी रिक्वायरमेंट है कि एड्रेस बनाना है और नीचे एड्रेस प्रोवाइड करने हैं, सिमिलर चीज़ें हैं ये भी। सो मैं यहाँ से इसको पूरा कॉपी कर रहा हूँ फिर से और यहाँ पे आकर के थर्ड वाले के अंदर पेस्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये हो जाएगा हमारा एड्रेस और इसके नीचे हमें प्रोवाइड करने हैं हमारे एड्रेसेस। सो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ आकर के मैंने इसको पेस्ट कर दिया। अलाइनमेंट प्रोवाइड करते हैं और थोड़े बहुत इसमें चेंजेस करते हैं, राइट। सो मैंने यहाँ से ब्रेक टैग कॉपी कर लिया और चेक करते हैं। आई थिंक एड्रेस, हाँ इसके बाद भी हमें ब्रेक अप्लाई करना है। सो कोड में आकर के हर एक के बाद आप ब्रेक टैग अप्लाई करोगे, ठीक है। ये कर करके मैंने इसको सेव किया, यहाँ पे आकर के रिफ्रेश किया, वो सही तरीके से लग चुका है। सो, अब हमें चाहिए है हमारा एक मैप जो कि हमें एम्बेड करना पड़ेगा। मैप लगाना बहुत ज़्यादा आसान है। इसके लिए आपको क्या काम करना है, सबसे पहले आप जाओगे गूगल पे। गूगल पे जाने के बाद आपको सर्च करना है google map और google dot co dot in slash map या मैप डॉट जो भी है map dot google dot com, आप किसी के ऊपर भी जा सकते हो और आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको सर्च कर लेना है जिस जगह पे ब्रांड रजिस्टर्ड है, जिसके लिए आप website बना रहे हो, उनका लोकेशन आपको सर्च करना है, ठीक है। तो आप कोई भी लोकेशन यहाँ से रख सकते हो, फर्क नहीं पड़ता। मैं यहाँ पे आकर के सर्च करता हूँ पुणे रेलवे स्टेशन, ठीक है। आप जो मर्जी लोकेशन रख सकते हैं, फर्क नहीं पड़ता, और क्लिक कर देना है आपको। इसके बाद आपको वेट करना है, ये लोड होने में थोड़ा सा टाइम लेगा। आ, मेरा इंटरनेट स्लो है इसलिए टाइम लेगा यहाँ पे। ये आपके पास एक लोकेशन यहाँ पे शो करेगा और आपको क्या करना है, बेसिकली यहाँ पे शेयर बटन के ऊपर क्लिक करना है। शेयर के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मिलता है एम्बेड का ऑप्शन, आपको उसके ऊपर जो है क्लिक कर देना है। एम्बेड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको ये मिलेगा कि यहाँ से आपको इस मैप का साइज क्या रखना है। ये आप ऐसे ही छोड़ दें, इसको हम खुद से सही कर लेंगे। आप सिंपली इसके ऊपर क्लिक करके इसको राइट क्लिक करके कॉपी कर लोगे, या फिर कॉपी विद HTML के ऊपर क्लिक करें, आपका मैप हो गया कॉपी। आप चाहें तो इसको कट कर सकते हो। यहाँ पे आते हैं हम लास्ट वाले के अंदर और इसको पेस्ट करके सेव करते हैं और यहाँ पे आकर के इसको रिफ्रेश करते हैं तो ये आपका डिज़ाइन बिगड़ेगा।
ध्यान दे, आपकी पूरी वेबसाइट ऑफलाइन खुल जाएगी, लेकिन क्योंकि अब आपने मैप जोड़ दिया है तो मैप को प्रीव्यू करने के लिए अब आपको इंटरनेट कनेक्शन की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। ये मैप हमारा ओवरफ्लो कर गया हमारे डिव से, जो कि हमें बिल्कुल नहीं चाहिए। यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो इसकी कुछ विड्थ अप्लाइड है, मैं उसको हटा करके 100% कर देता हूँ और सेव कर देता हूँ। यहाँ पे आकर के मैं रिफ्रेश करता हूँ तो नीचे का हमारा स्क्रॉल बार जो है वो सही हो गया। अब इसकी जो है हमें हाइट एडजस्ट करनी है। हाइट एडजस्ट करने के लिए मैं इसको प्रोवाइड कर देता हूँ कि भैया 200 पिक्सल्स की हाइट जो है वो कंज्यूम करे। यहाँ पे आकर के मैं सेव एंड रिफ्रेश करता हूँ। अब अगर स्क्रॉल करके देखूँ तो still it's not good. So हम इसको 150 पिक्सल अप्लाई करेंगे और सेव करेंगे। रिफ्रेश करके देखते हैं कि ये अब कैसा लग रहा है। तो मेरे ख्याल से ये परफेक्ट है, थोड़ा सा और कम ज़्यादा होगा। तो हम यहाँ से अपना कॉपी कर लेते हैं टाइटल और नीचे आकर के फर्स्ट के बाद यहाँ पे आकर के पेस्ट कर देते हैं और ये रहेगा हमारा डायरेक्शंस, डायरेक्शन या डायरेक्शंस जो आपको सही लगता है। यहाँ पे आकर के हम इसको सेव एंड रिफ्रेश करते हैं ताकि हमारे पास वो लिख करके भी आए और नीचे हमारा मैप आए। मैप काफ़ी ज़्यादा नीचे चला गया, सो हम इसको 100 कर देंगे, ठीक है। सो यहाँ से आकर के मैंने इसको 100 किया और यहाँ पे आकर के रिफ्रेश किया। अच्छा लगेगा तो ठीक है, वरना और एडजस्ट करेंगे। मेरे ख्याल से अब वो बहुत ही बढ़िया लग रहा है। अब यहाँ पे देखो, आप अपने हिसाब से हाइट विड्थ बढ़ा लेना, वो इतना कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैं एक काम करता हूँ, 120 अप्लाई करके देख लेता हूँ। तो मैंने इसको 120 किया, सेव किया एंड रिफ्रेश किया। सो इट्स लुकिंग गुड। अब मुझे सारे कंटेंट को सेंटर अलाइनमेंट प्रोवाइड करना है, समथिंग लाइक दिस। तो इस चीज़ के लिए आप क्या करोगे, आप आ जाओगे अपने CSS फाइल के अंदर, जो आपके स्मॉल स्मॉल बॉक्सेस हैं उसके अंदर जो आपका अलाइंग आइटम्स है आपको उसको सेंटर कर देना है और सेव कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आके रिफ्रेश करके चेक करता हूँ तो अभी ये काम नहीं किया। So I think text align, yes, तो हम इसको टेक्स्ट अलाइंग सेंटर करते हैं एंड सेव एंड रिफ्रेश करके देखते हैं तो वो सारी चीज़ें सेंटर में आ चुकी है। अब ना तो मुझे इस ब्लू वाले बॉर्डर की रिक्वायरमेंट है और ना ही मुझे इस ब्लैक वाले बॉर्डर की रिक्वायरमेंट है, क्योंकि इस बॉर्डर के कारण एक्चुअली ये नीचे स्क्रॉल बार लेकर के आ रहा है साइड के लिए, जो कि हमें नहीं चाहिए। अब अगर मैं आपको सेव एंड रिफ्रेश करके दिखाता हूं तो आपका वो स्क्रॉल बार हट चुका है, ओवरफ्लो सही हो चुका है, आपका footer बन करके रेडी है। लेकिन यहाँ पे थोड़े हमें गैप की रिक्वायरमेंट है footer से पहले। सो यहाँ पे आ जाओगे HTML में और जहां से आपने footer बनाना स्टार्ट किया था उससे पहले एक या फिर दो बी आर टैग को अप्लाई कर लो और अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लो। अब थोड़ा सा गैप आ गया है, आई थिंक एक और आएगा। सो, मैं इसको इतने पे ही एंड कर रहा हूँ और अभी हमने काफ़ी कुछ बना लिया और आज की वीडियो के हिसाब से हमारा footer बन के भी रेडी हो चुका है। तो ये हमारी नाइन्थ वीडियो थी आज की। अगर आपने पिछली वीडियो को चेक नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन से लिंक ले और जरूर चेक करें। ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें और कमेंट में अपना फीडबैक दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.